पूरी जिन्दगी जमीन के लिए लड़ते रहे और जन्द करते रहे और अंत में दो गज जमीन भी खासित नहीं कुछ यही देखने को मिल रहा है असद इंकाउंटर मामले में दरसल आपको बता दें कि माफिया अतीक एहमत के पुत्र का कल पुलिस ने इंकाउंटर किया था इसके बाद से असद के साथ मारा गया था उनका सूटर गुला और अब उनका पूस्टमार्टम हो चुका है और कल से इंतजार हो रहा है कि उनकी देड़ बॉड़ी को लेने और उनके शभ वाधिन और इस खबर पर हमारे साथ हमारे संभाद दादा रभी परिहार भी हमारे साथ जोड़ेंगा तबी कितने बजे औलो पहुंचे ए प्रे यह पर्जन औ आपको बता दूँ कि असत के परजिनों में असत के दो वकील आये हैं उनके फूपाजी आये हैं और लगभग सबाद 6-6 बजे वो लोग यहां पर आये हैं और अभी पुलिस प्रसासन के साथ सब को लेने की फॉर्मल्टिस पूरी के जा रहे हैं और सब को लेने के बाद कोई भी सामने नहीं आया है और अब लगता है कि गुलाम कसा जहांसी में ही दफनाया जाएगा पुलिस प्रसासन की निगरानी में जी रभी जैसा देख रहे हैं कि कब्र खोदी जा रही है जा रही थी जा रही थी उसको लेकर बताएए गया है कि जहांसी के जीवन सा है पुलिस प्रसासन द्वारा यह असमंजस की स्थिति थी कि अगर असद और गुलाम के परजनों में से कोई नहीं आता है तो उन दोनों का अन्तिम संसकार यहीं जहांसी में कर दिया जाएगा लेकिन अब असद के परजन आ चुके हैं और अब असद के परजन आ गया है और सब को सपर्द करने की कारवाई भी करने शुरू कर दी है लेकिन अब सबसे बड़ी बात यह है कि गुलाम का सब आखिर कहां जाएगा क्या पुलिस प्रसासन जहांसी में ही उसका अंतिम संसकार करेगा या फिर कोई और उसके परवार के लोग असद गुलाम का सब लेने के लिए जहां से आएंगे सामने आएंगे और अबी जैसा कि हम इस पर गूंचे हैं और लोगों ने क्या पहा है पहुआ हैं जी मैं आपको बता दूँ कि असद के फूपा जी यहां पर जैसे ही अधिवक्त्या के साथ में आये हैं वहीं पत्रकारों ने उनसे इंकाउंटर के मङले में और जानकारी लेने चाहिए तो उन्होंने पूरे मामले में चुपी साथ तmesi हो वहीं अधिवक्त्या प्रियाग वज्यक लिए रवाना हो जाएंगे वहीं अगर गुलाम के सब के बारे में पूछा गया तो उन्होंने गुलाम के गाउने को सब को लेने से इंकार करती है उन्होंने कहा कि गुलाम का सब उनके ही परजन आके लेंगे तो अभी अभी फिलाल क्या इस तीटी बन रही है कि अपको पुलिस अधिकारियों ने कारे में कुछ कहा है जी नवीं जी मैं आपको बतादू कि इस पूरे मामले में अभी तक किसी अभी प्रजले के आला अधिकारी का कोई बयान नहीं आया है और पूरे मामले में जला प्रसासन इस समय प्रसासन समझ चुपी साधे हुए है फिलाल अब देखने वाली बात ही होती है कि इस पूरे प्रकर में असत का सब जैसे ही प्रजन सब करके ले जाते हैं अब गुला जानकारी प्राप्त है कि यहां उनकी बॉड़ी हेंडोबर के लिए बुलाया जा रहा है उसी को लेने हम दोग यहां आया असत की उनके फुफा जी आये हैं जी डॉक्तर एंवर को जी फैमिली डिसीजन है उन्होंने डिसीजन लिया उसके बाद वह यहां पार उनके बारे में कोई जन था भी प्रशा समझें क्या बाक्षी हुई है वह अपने अधिकारियों से बात करके जो भी फॉर्माल्टी जरीगी उन्हें पूरी करने बाद वह हमें सुपोर्ट करें हाँ जी जी मेरा नाम एड़ोकेट हिमाच्यू कांडे जी राज शर्मा तो क्या डिसीज अधिन चेंज हुआ उसके बाद हो जाएं कि अब तक हो जाएगा है जैसी लीगल फॉर्माल्टी अपनी बताएं परिवार तो कोई सुचना मिली जाए नहीं अभी कोई चाहिए उनकी फैमिली को गया था जी क्या लगता वाकेट जब्सके बारे में भी हम कुछ नी कहना सा झाल